हे दोस्तों, आज हम लोग बात करने वाले हैं एक यूनिवर्सिटी के बारे में जिसका नाम है Maulana Mazharul Haque Arabic And Persian University. अब इस यूनिवर्सिटी के बारे में हम लोग जानेंगे। सबसे पहले फर्स्ट टॉपिक कि इसमें एडमिशन कब से आपकी होगी। फ्रेंड्स सेकेंड जानेंगे इसमें एडमिशन के साथ साथ इसका जो फी लगता है, फी स्ट्रक्चर वो कब होगा, फी स्ट्रक्चर के बारे में जानेंगे। तीसरा हम लोग जानेंगे इस यूनिवर्सिटी के अंदर में आप कैसे जा सकते हो और कौन कौन सा कोर्स कर सकते हो। साथ ही साथ इसमें प्लेसमेंट के बारे में भी हम लोग जानेंगे, क्योंकि ये सब इंपॉर्टेंट है जो कि आप लोग के मूड में, माइंड में घूमती रहती है ये क्वेश्चन कि हाँ भाई कैसे होगा, कैसे होगा, क्यों होगा। तो सबसे पहली बात, ये पटना जो सचिवालय आप देख रहे हो, पटना सचिवालय के आसपास ये उपस्थित है ये कॉलेज, ठीक है, कॉलेज बोलो या यूनिवर्सिटी बोलो। इस यूनिवर्सिटी के अंदर में आप लोग Maulana Mazharul Haque university Arabic and Persian आपको मिल जाएगा, जो आपको पटना में अवेलेबल है। अब आपके मन में एक डाउट होगा कि क्या सर ये और सब यूनिवर्सिटी जो अपने पटना में अवेलेबल है उसके मुकाबले ये कैसा यूनिवर्सिटी है पूरे पूरे बिहार में। तो हम लोग इस पर डिटेल बाई डिटेल बात करेंगे, एक एक टॉपिक की बात करेंगे। हम मैं आपको सब टॉपिक बताऊंगा, लेकिन थोड़ा आप ये वीडियो आगे बढ़ाते हैं। तो सबसे पहले आते हैं विकीपीडिया के अनुसार जो इस कॉलेज है, इस यूनिवर्सिटी बोल सकते हैं फिर कॉलेज बोलो, इसका स्थापना 1976 में ही हो गया था, मतलब काफ़ी ज़्यादा पुरानी कॉलेज है, यूनिवर्सिटी है, और ये 10 अप्रैल को हुआ था विकीपीडिया के अनुसार में। अब आते हैं फ्रेंड्स यहाँ पर, तो आप इस कॉलेज सबसे बिल्डिंग देखो, यहाँ आप देखो बिल्डिंग, इस बिल्डिंग के अंदर देख सकते हो यह कुछ डिजाइन कुछ इस टाइप का यहाँ पर दिखता है, और दिखने में वाकई में काफ़ी खूबसूरत भी है अंदर से या बाहर से। वैसे मैं ज़्यादा यहाँ पर फोटो नहीं लिया हूँ इमेज, ताकि कॉपीराइट ना लग जाए, लेकिन जो भी है इंपॉर्टेंट है। आप देख सकते हो मैंने ये, ये जो वीडियो है कॉपी यहाँ से कहाँ से उठाया है। तो यहाँ देखो आप लोग, तो इसमें आप देखो इसके बोर्ड पर आपको लिखा हुआ मिल जाएगा साफ साफ कि मौलाना मजरुल हक यूनिवर्सिटी, और इसके अंदर से आप लोग यहाँ पर जाने के लिए प्रवेश द्वार आपको आराम से मिल जाएगी। आप इसके अंदर से ऐसे जा सकते हो प्रवेश द्वार के अंदर में, ठीक है। और यूनिवर्सिटी जा, दिख, जितना देखने में बाहर से अच्छा है उतना अंदर से भी अच्छा है, लेकिन हम लोग अच्छाई पर नहीं जाएंगे, हम लोग बात करेंगे इसमें एडमिशन के बारे में। तो सबसे पहले आप लोग के मन में होगा डाउट कि भाई एडमिशन प्रोसेस का क्या है, तो आइए हम पहले इस पर डिस्कस करते हैं। सबसे पहली बात कि 2021 के अंदर में कहा गया है कि आप लोग का जब लॉकडाउन बिहार में खत्म हो जाएगा तब इसकी हो सके तो ऑनलाइन या ऑफलाइन इसके प्रोसेस स्टार्ट होगी एडमिशन के लिए। तो ये पहली अपडेट है। इसका मतलब समझ लो कि जून में इसकी एडमिशन स्टार्ट हो सकती है, पूरी की पूरी 100% उम्मीद है कि जून में ही स्टार्ट होगी, क्योंकि ये यूनिवर्सिटी आपको ज़्यादा लेट नहीं करती है। अब आते हैं इसमें एडमिशन प्रोसेस क्या है। तो फ्रेंड्स सबसे पहले आप लोग इसको एडमिशन के लिए आप लोग का MMHAPU नाम का वेबसाइट है जो कि इन्हीं का है, या फिर आप सब सिर्फ आप सर्च करो गूगल पर तो आपको ये यूनिवर्सिटी मिल जाएगा। इसमें एडमिशन में आप जा सकते हो और इसमें आप लोग का जो एडमिशन होगा उसमें एंट्रेंस टेस्ट आप लोग का नहीं होता है, ठीक है। क्वालिफाइंग नेचर है। क्वालिफाइंग मतलब ये हुआ कि आप लोग का जो मार्क्स आप लोग आएंगे जैसे कि प्रीवियस ईयर के, जैसे कि अगर आप लोग यूजी एडमिशन चाहते हो लेना तो आप लोग का ट्वेल्थ मार्क्स को देखा जाएगा। अगर आप लोग एमए या फिर एमसी या चाहते हो पीजी करना तो आप लोग ग्रेजुएशन का मार्क्स देखा जाएगा, उसके आधार पर इसमें एडमिशन की जाएगी।
तो आप लोग अप्लाई करने के बाद में, मार्क्स फिलअप करने के बाद में आप लोग का यहाँ पर क्वालिफाइड नेचर के तहत में आप लोग का यहाँ पर डॉक्यूमेंट वेरीफाई होगा और अदेन दोस्तों यहाँ पर आप लोग का फाइनल एडमिशन हो जाएगा इस यूनिवर्सिटी के अंदर में। मैं आप बता दूंगा आपको यहाँ पर मतलब कौन कौन चीज़ होती है, तो मैं आपको आगे वीडियो बता, बता दूंगा, बस वीडियो में आप लगे रहिए। तो यहाँ देखिएगा, तो इसकी फॉर्म भरने की डेट तो बढ़ा ही दिया। इसमें एडमिशन साइट पर जब जाओगे तो वहाँ पर सब कुछ चुन लोगे। एप्लीकेशन फॉर्म जो है फिलअप जो भी थोड़ा बहुत भरा जाता है, नाम पता वो भर दोगे, खुद से भी कर सकते हो ऑफिशियल पोर्टल पर। उसके बाद जो मैंडेटरी है अटैच ऑल नेसेसरी डॉक्यूमेंट, जो आपसे डॉक्यूमेंट मांगा जाएगा वो डॉक्यूमेंट आपको देना पड़ेगा। मैं डॉक्यूमेंट भी बता दूंगा, आप इस वीडियो में लगे रहो, बता दूंगा कौन कौन डॉक्यूमेंट लगता है। तो इसमें अप्लाई करने के बाद स्टूडेंट जो है ऑफर किया जाएगा एडमिशन के लिए, वेरिफिकेशन यहाँ पर की जाएगा और then आपका जो है पेमेंट फी कर कर आप लोग का एडमिशन हो जाएगा। तो आप लोग एडमिशन प्रोसेस जान गए, एडमिशन कब होगा जान गए। अब आते हैं फ्रेंड्स यहाँ दूसरा, यहाँ से आप कौन कौन सा कोर्स कर सकते हो इसकी यूनिवर्सिटी के अंदर में, और लास्ट में अपना रिव्यू भी दूंगा कि ये कॉलेज कैसा है, आप इसमें जाए या फिर नहीं जाए, वो लास्ट में बताऊंगा। तो आप थोड़ा वीडियो आप देख लीजिए या फिर स्किप भी कर सकते हो वीडियो को। तो देखो यहाँ पर जो इसका रिव्यू देखता बताता हूँ मैं। सबसे पहले मास्टर ऑफ बिजनेस एडमिशनरी के अंदर मतलब आप यहाँ से एमबीए कर सकते हो। ये बहुत बेस्ट है कि एमबीए आप यहाँ से कर सकते हो। एमबीए करने के लिए आप लोगों को ग्रेजुएशन में सिर्फ पचास परसेंट मार्क्स चाहिए, सिर्फ फिफ्टी परसेंट मार्क्स ले आए हो तो एमबीए आप यहाँ पर कर सकते हो, और ये दो साल की होगी। और भाई, भाई इसमें और भी कोई एलिजिबिलिटी नहीं है, एज वेज ऐसा कुछ नहीं दिखा जाता है। साथ ही साथ दोस्तों आप इसमें एमए कर सकते हो, पीजी में एमए आप इसमें कुछ सम कोर्स है उसी के अंदर, बाकी सब कोर्स के अंदर में नहीं कर सकते हो। जैसे एमए आप अरबिक में, पर्शियन में, इंग्लिश में, उर्दू में, इस्लामिया स्टडीज में या फिर जर्नलिज्म एंड मास कम्युनिकेशन में। तो ये भी एक बेस्ट कोर्स है आपके लिए। यहाँ पे ये दो तो दो हिंदुओं के लिए इंपॉर्टेंट है, बाकी सब तो मेरे ख्याल से हिंदू नहीं जल्दी नहीं करेंगे, लेकिन फिलहाल आप लोग की मर्जी। तो इसमें आप लोग को 45% ही ग्रेजुएशन चाहिए, अगर है तो कर सकते हो, दो साल का ये कोर्स है। अब यहाँ से आप लोग PG post graduation in education में कर सकते हो, सेमेस्टर सिस्टम इसमें रहता है, 45% मार्क्स चाहिए, दो साल का है। बीएड यहाँ से कर सकते हो, इसमें पीजी में आप लोग ग्रेजुएशन या पीजी में 50% मार्क्स से तो कर सकते हो। उसका बाद फंक्शनल अरबिक डिप्लोमा कर सकते हो, प्लस टू इक्विवेलेंट, एक साल यहाँ ख्याल रखना कि बीएड यहाँ तभी कर सकते हो जब बिहार बीएड आपको आज्ञा दे। फंक्शनल पर्शियन कोर्स, उसके बाद मैन्यूस्क्रिप्ट लैंग्वेज और भी बहुत सारे कोर्स है, एडवांस डिप्लोमा कोर्स कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों यहाँ यूजी कोर्स में पहला ब्लीच कोर्स कर सकते हो जिसमें 45% मार्क्स में मांगा जाएगा। इसमें आप बीजीएमसी जो कि काफी ज्यादा रियल, मतलब काफी रियल कोर्स है, तो वो है bachelor of journalist mass communication. इसमें प्लस टू ट्वेल्थ में आपका 45% मार्क्स चाहिए, तीन साल का कोर्स है। बैचलर ऑफ यहाँ से आप बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन बीबीए कर सकते हो, प्लस टू 45% मार्क्स चाहिए, तीन साल का कोर्स है। आप यहाँ से बीसीए कर सकते हो, सेम फंड है, 45% मार्क्स और तीन साल बिना एंट्रेंस एग्जाम का।
ठीक है। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पर सी एच एन है, टी एम टी है, कंप्यूटर फंडामेंटल है, हाउस होल्ड है, या यही कुछ सम कोर्स है आप यहाँ देख सकते हो जो छः छः महीना का उसका डिप्लोमा कोर्स है। तो अब आते हैं फ्रेंड्स इसमें कि फ़ी कितना लगता है। आप लोग फ़ी के बारे में जानते होंगे दोस्तों, ये मैंने ऑफिशियल वेबसाइट से उठाया है, ये मत करना इधर से उठा लिया है, ऑफिशियल वेबसाइट पर जाओगे तो आपको भी वहाँ पर मिल जाएगा। तो फी के ऊपर में आते हैं फ्रेंड्स, अगर आप चाहते हो यहाँ से एमबीए करना तो आपको तेईस हज़ार पाँच सौ रुपया, सेकेंड सेमेस्टर का पंद्रह हज़ार रुपया, थर्ड सेमेस्टर का पंद्रह हज़ार, फोर्थ सेमेस्टर का सोलह हज़ार पाँच सौ रुपया लगेगा। कुल मिला के इसमें चार सेमेस्टर है जिसके अंदर में दो साल के अंदर में इतना पैसा आपसे ली जाएगी। अब आते हैं दोस्तों, यहाँ से आप चाहते हो कोई भी कोर्स करना तो उस कोर्स में डिटेल्स यहाँ लिखी हुई है, तो आप ये मैं सेंड कर दूंगा, जाकर देख लेना। लेकिन मैं ऊपर से जो इतना होता है मैं ऊपर से एक चीज बता देता हूँ रिव्यू के ऊपर में। तो देखो सिंपल सी फंडा है कि आप यहाँ से बीबीए करने जाओगे तो बीबीए में आपका एक साल का फी है नौ हज़ार नौ सौ साठ रुपया, मतलब दो साल तीन साल, तीन साल का कोर्स समझ लो तो तीन साल के अंदर में आप लोग का ट्वेंटी नाइन मतलब थर्टी थाउजेंड के आसपास लग जाएगा। बीसीए करने में ग्यारह हज़ार दो सौ दस रुपया एक साल का फी है, तो तीन साल के अंदर में आपका पैंतीस हज़ार के आसपास लग जाएगा। बीजीएमसी में नौ हज़ार सात सौ दस रुपया फी है, तो तीन साल के अंदर में तीस हज़ार के आसपास लग जाएगा। एमबीए करने के लिए आप समझ चुके हो, मैंने बता ही चुका ऑलरेडी आपको। ब्लिस करने या बी एल आई बी या फ्लिस करने के लिए आठ हज़ार सात सौ दस रुपया एक साल का, सॉरी टोटल फी है यहाँ पर ये वाला, ये टोटल फी है। एमबीए करने का टोटल फी तीन हज़ार छः सौ नब्बे रुपया, मतलब कुल मिला के नौ हज़ार रुपया, और सर्टिफिकेशन कोर्स करने के लिए तीन हज़ार नौ सौ साठ रुपया। तो ये कुछ फी डिटेल्स है। अगर ये फी तो कुछ ज़्यादा है नहीं, तो क्योंकि कोर्स करने में बाकी सब मुकाबले के अनुसार में ये कम ही पैसा ले रही है। बाकी सब में तो पंद्रह पंद्रह हज़ार रुपया लग जाता है बीस से करने का, लेकिन यहाँ सिर्फ ग्यारह हज़ार लग रहा है, तो कुछ खास है नहीं। तो फ्रेंड्स अब आते हैं नेक्स्ट अपडेट पर। अब फ्रेंड्स यहाँ पर यह है कि मैंने आपको शुरुआत में ही कहा था कि मैं बताऊंगा कि एप्लीकेशन को मतलब कि फॉर्म भरते टाइम कौन कौन डॉक्यूमेंट आपसे लिया जाएगा। तो फॉर्म भरते टाइम आप लोग का यहाँ पर original CLC, migration certificate, attested photocopy of marksheet, marks matric certificate आपका, और पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ, ये सब तीन से चार चीज़ है जो आपसे ले ली जाएगी, ठीक है। अटैच कर कर आप लोग को यहाँ पर वेरीफाई करवाना पड़ेगा। तो अब हम आते हैं अपने पॉइंट के ऊपर में। तो ये पॉइंट पहला यहाँ पर मेरे पास ये पॉइंट है कि इसमें प्लेसमेंट मिलती है या फिर नहीं मिलती है। तो देखो सिंपल से फंडा है कि बिहार के कोई भी यूनिवर्सिटी में जाओगे तो प्लेसमेंट तो यहाँ न के बराबर है, लेकिन पटना यूनिवर्सिटी एक से दो परसेंट किसी किसी को प्लेसमेंट दे देती है। तो फ्रेंड्स अब आते हैं इसके कॉज के बारे में। तो भाई यहाँ प्लेसमेंट के नाम पर कुछ नहीं है, हाँ थोड़ा बहुत है कंपनी के, के नाम पर, तो वो आपके बेनिफिट नहीं करेगी। तो प्लेसमेंट के लिए अगर जाओगे तो आप यहाँ पर मत जाओ, मैं चाहता हूँ मना करना कि प्लेसमेंट यहाँ पर आपको न के बराबर मिलेगा। हाँ लेकिन यूनिवर्सिटी में डिग्री आपको मिल जाएगी, पढ़ाई भी अच्छी खासी यहाँ पर हो जाती है। तो ये जो डिपेंड करता है आप पर कि आप कितने पढ़ने वाले हो। आप अगर यहाँ पर चाहते हो तो पढ़ो, नहीं तो वैसे भी ये कोई दबाव यहाँ पर तो है नहीं। फिलहाल तो यहाँ पर तो कॉलेज के रिव्यू के बारे में, तो कॉलेज वाकई में काफ़ी सुंदर है, लेकिन हम सुंदरता पर नहीं जाएंगे। सुंदर तो दोस्तों बहुत सारे कॉलेज अवेलेबल है, लेकिन पढ़ाई के नाम पर वहाँ जब कुछ होगा ही नहीं तो फ़ायदा क्या होगा। इसीलिए कॉलेज सुंदर है, लेकिन पढ़ाई दोस्तों इसमें मीडियम टाइप की ही होगी, जैसे बिहार की यूनिवर्सिटी में होती है।
बिल्कुल होगी, थोड़ा बहुत वोकेशनल कोर्स पर ध्यान दिया जाता है और बाकी इसमें जो कोर्स है वो लायक ही नहीं है आप लोग का। सभी लोग इस्लामिया में कोर्स नहीं कर सकते, सभी लोग पर्शियन कोर्स नहीं कर सकते, सभी लोग उर्दू में ऑनर्स नहीं कर सकते। आप मेरी बात समझ सकते हो, कोई कोई ही कर सकते हैं। यहाँ पर देखने को काफ़ी कम कोर्स है, इसीलिए भीड़ भी काफ़ी कम रहती है। तो अगर आप चाहते हो वाकई में यहाँ एडमिशन लेना तो ले लीजिए। पढ़ाई आपकी ठीक ठाक ही होगी, ठीक ठाक ही होगी। लेकिन अगर आप मुझसे पूछोगे यहाँ पर कि पटना यूनिवर्सिटी के और एंड एंड हम चुने यहाँ पर इस्लामिया में, तो मैं ये कहूँगा कि पटना यूनिवर्सिटी बेटर है आपके लिए, चाहे गर्ल्स हो चाहे बॉयज हो, इसके लिए पटना यूनिवर्सिटी आप चुन लो। जब उतना पैसा खर्च कर रहे हो तो तीन चार हज़ार रुपये और खर्च कर कर अच्छी यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना चाहते हो लेना, तो वो आपके लिए बेस्ट हो सकती है। आप इसमें लेने से बच सकते हो। मैं कोई मना नहीं कर रहा हूँ, अगर आप मूड ऑलरेडी बना चुके हो तो कोई बात नहीं, जा सकते हो। लेकिन मेरा काम था आप लोग को रिव्यू कर देना, ये मैंने दे दिया। और ये कॉलेज किसी किसी कोर्स के लिए बहुत ही अच्छा है, इतना अच्छा कि आप समझ नहीं सकते हो, लेकिन किसी किसी कोर्स के लिए उतना अच्छा नहीं है, खासकर बीसीए और बीबीए वाले। मैं ये कहूँगा कि बीसीए बीबीए अगर आपको पटना यूनिवर्सिटी में ना हो तो आप इसमें एडमिशन ले सकते हो, एक आपको यहाँ पर मौका दे दिया जाएगा। अगर हो जाए तो आप वहाँ जाना आपके लिए बेटर रहेगा मेरे ख्याल से, क्योंकि सब प्लेसमेंट के नाम पर इसमें कुछ है नहीं। और बाकी जो इसमें जो होता है आप लोग कंपनी का work placement, work work experience, तो इसके नाम पर भी दोस्तों यहाँ पर कुछ रिकॉर्ड ऐसा देखने को नहीं मिला है तीन से चार साल के, तीन से चार साल के अंदर में। आप पढ़ाई के बारे में बात करूँ तो पढ़ाई दोस्तों कितना भी करवा दीजिए, लेकिन लास्ट में प्लेसमेंट और लास्ट में वर्क एक्सपीरियंस नहीं होगा तो फिर प्लेसमेंट और पंद्रह हज़ार रुपया खर्च करने से फायदा क्या क्या होगा, तीस हज़ार रुपया, तो मेरी बात समझ सकते हो। तो यही था वीडियो में। तो बाकी सब इन्फॉर्मेशन के लिए मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर लेना। अगर किसी और यूनिवर्सिटी पर बनवाना है वीडियो तो खासकर मुझे बता देना, नीचे में आपको मैं कमेंट के अनुसार मैं बता दूंगा आपको कि हाँ क्या बेस्ट है आपके लिए, फिर क्या नहीं बेस्ट है। बाय, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो, तब तक धन्यवाद। और चैनल सब्सक्राइब करना, बिहार की हर एक यूनिवर्सिटी का हम अपडेट जरूर देता हूँ, पता है आप लोग को, तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा और शेयर भी करना। बाय।